Welcome to technical Shiza और आज मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से अगर किसी ने आपकी वीडियो उठा के अपने चैनल पर डाल दिया है, चाहे पूरी की पूरी वीडियो डाली है, चाहे थोड़ा सा उसका पार्ट डाला है, तो आप उसको किस तरह से वार्निंग भेज सकते हो या copyright claim या स्ट्राइक भेज सकते हो। वैसे मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि बहुत बेहतर रहेगा आप सामने वाले को वार्निंग भेज दो, क्योंकि बाज़ दफ़ा लोगों को नहीं पता होता कि copyright जो कंटेंट है उसको यूज़ नहीं करना चाहिए, या हमें नहीं पता कि सामने वाले के घर के हालात किस तरह से हैं। तो copyright strike भेज के उसके चैनल को नुकसान पहुँचने पहुँचाने के बजाय या डिलीट करवाने के बजाय आप उसको जस्ट सेवन डेज़ वार्निंग भेज दो। सात दिन के बाद या तो वो वीडियो डिलीट कर देगा या फिर वो वीडियो उसके पास पड़ी तो रहेगी, लेकिन उस वीडियो पे जो भी एड्स आएंगी वो आपके पॉकेट में पैसा जाएगा और इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि उसका चैनल मोनेटाइज है या नहीं है। जो अभी चैनल मोनेटाइज नहीं हुए होते उनके ऊपर भी एड्स तो आती हैं, लेकिन वो सारा कुछ जाता है यूट्यूब वालों के पास। इस तरह से अगर इनका चैनल मोनेटाइज नहीं है तो एड्स तो आपकी वीडियो के ऊपर आएंगी, लेकिन डॉलर किसके पास जाएंगे? आपके पास। और अगर ऐसा नहीं होगा तो सिंपली सेवन डेज़ के बाद इनके चैनल से वो वीडियो यूट्यूब खुद रिमूव कर देगा विद द copyright claim. तो चलें टाइम ना वेस्ट करते हुए मैं आपको बताती हूँ किस तरह से आपने सामने वाले को copyright strike या copyright वार्निंग जो है भेजनी है। मैं आपको यहाँ पर दोनों चीज़ें बता रही हूँ क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि सामने वाले को ना पता हो। काफ़ी दफ़ा आपको लोग तंग करने के लिए भी जो है वो बार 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 आपकी वीडियोस को अपलोड करते रहते हैं और इवेंचुअली उनके सब्सक्राइबर्स जो है वो ज़्यादा हो जाते हैं और आपके सब्सक्राइबर्स जो है वहीं के वहीं रहते हैं। तो ऐसे लोगों को आप copyright strike भेज के डायरेक्ट उनका चैनल ही डिलीट करवा सकते हो या उनकी वीडियोस जो है वो तमाम की तमाम यूट्यूब से डिलीट करवा सकते हो। यहाँ पर आपने सबसे पहले अपने यूट्यूब के ऊपर आ जाना है और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि इम्पॉसिबल तो नहीं है मोबाइल के अंदर ये चीज़ें ओपन करना, बस आपको थोड़ा सा जो है ना सर अपना ज़्यादा खपाना पड़ता है और बार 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 जो है वो चीज़ों पे क्लिक करना पड़ता है। तो बेस्ट ये रहेगा अगर आप copyright claim भेजना चाहते हो तो उसके लिए आप अपना पीसी या लैपटॉप ओपन कर लो, और अगर नहीं तो क्रोम पर जाओ और वहाँ पर वाई टी स्टूडियो डेस्कटॉप लिखो, तो वहाँ पर जो है आपके पास इस तरह का जो यूट्यूब स्टूडियो है वो ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर सबसे नीचे आके आपको copyright नज़र आ रहा है, आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अच्छा, अब यहाँ पर मैं आपको छोटी सी चीज़ बता दूँ, यहाँ पर मेरे से जो है ना वीडियो रिकॉर्ड करने में एक चीज़ मिस हो गई है कि पहले यहाँ पर कोई भी वीडियो कॉपीराइटेड शो नहीं हो रही थी। यहाँ पर एक बॉक्स बना हुआ नज़र आ रहा था और उधर लिखा हुआ था कुछ आई थिंक पॉलिसीज़ को एक्सेप्ट करने के लिए कुछ इस तरह से लिखा हुआ था। उस बॉक्स के ऊपर मैंने क्लिक किया था और क्लिक करने के बाद जो है ये इतनी ढेर सारी वीडियो जो है मेरे सामने आई। तमाम तम, के तमाम लोगों ने इनकी जो वीडियो है इसको copyright किया हुआ है। अच्छा, यहाँ पर मैं आपको ये बात बता दूं कि आपने ये चीज़ देखकर कंफ्यूज नहीं होना। ये ऊपर लिखा हुआ है मैच और नीचे लिखा हुआ है हंड्रेड परसेंट ऑफ their video. यहाँ पर आपने ये चीज़ देख के कंफ्यूज नहीं होना। इस चीज़ का मतलब ये है कि सामने वाले की जो वीडियो है वो हंड्रेड परसेंट आपकी वीडियो की कॉपी है। अगर यहाँ पर उसकी फिफ्टी परसेंट या सेवेंटी परसेंट होगी तो वो भी लिखा हुआ नज़र आएगा और टेन परसेंट, ट्वेंटी और थर्टी परसेंट पर भी आप उसको copyright claim, वार्निंग या स्ट्राइक भेज सकते हो। अच्छा, अब आप जैसे इस वाले बॉक्स के ऊपर क्लिक करोगे ना, आपको यहाँ पर आपकी वीडियो जो है वो शो हो जाएगी कि ये वाली वीडियो है जो कि आपकी कॉपी की गई है। यहाँ से आप इसको प्ले कर सकते हो और ये जो टैब होगा ना, इसको आप अपने पास ओपन ही रखिएगा क्योंकि जो नेक्स्ट है ये लिंक जो है ये आपके काम आने वाला है। अभी वापस आप इस पेज पर आ जाओ। यहाँ पर जो है ये आपको दिखा रहा है कि टोटल व्यूज़ उन वीडियोस के ऊपर कितने आए जो कि आपकी वीडियो की कॉपी है। और अब ये दिखा रहा है यहाँ पर डेट, जो कि जिस डेट के ऊपर उन्होंने आपकी वीडियो को अपलोड किया था। उससे आगे वाली लिस्ट के ऊपर आपको शो कर रहे हैं वो चैनल्स। और जो नेक्स्ट है मैच, वो मैं आपको बता चुकी हूँ कि कितने परसेंट उनकी जो वीडियो है वो आपकी वीडियो की कॉपी है। अच्छा, अब यहाँ पर आपके पास तीन ऑप्शन अवेलेबल है। सबसे पहला जो ऑप्शन है वो आर्काइव का है। आर्काइव में लोग क्यों रखना चाहते हैं और ये किस लिए होता है? ये इसलिए होता है कि मतलब आप इस वीडियो को इग्नोर कर रहे हो, आप इसको copyright claim या copyright strike नहीं भेज रहे हो। अच्छा, ये लोग इसलिए इस्तेमाल करते हैं क्योंकि नंबर वन पे लोगों की फ्री में पब्लिसिटी हो जाती है, लेकिन इसके अंदर या तो ये आपका चेहरा या आपका लोगो या कोई ना कोई ऐसी चीज़ नज़र आनी ज़रूरी है जिससे लोगों को पता चले कि अच्छा हाँ ये जो है ये इस पेज ने अपलोड की है और लेकिन इसका जो रियल चैनल है वो कोई और है। और ऐसा होता भी है कि अक्सर जो फ़ैन पेज होते हैं या कोई ऐसे पेजेस होते हैं जो कि प्रमोशंस के लिए रखे होते हैं, न्यू टैलेंट के प्रमोशंस के लिए रखे होते हैं, तो फिर उनको copyright claim नहीं भेजा जाता है, उनसे अपनी प्रमोशन करवाई जाती है और उनको इग्नोर कर दिया जाता है कि इनको copyright हमने क्लेम नहीं भेजना, तो आप उनको आर्काइव में रख सकते हो। और जो दूसरा वाला ऑप्शन है आपके पास, दूसरा वाला जो ऑप्शन है उसके अंदर आप सामने वाले को या तो copyright strike या copyright वार्निंग भेज सकते हो, जो कि मैं अभी आपको आगे चल के बताती हूँ। अच्छा, अब ये जो थर्ड ऑप्शन है ना, थर्ड ऑप्शन आपको इसलिए दिया गया है कि आप जो है वो सामने वाले को विदाउट copyright claim भेजे या विदाउट copyright strike भेजे, उसको एक मैसेज भेज सकते हो। लेकिन इसमें सबसे अच्छी बात ये है कि मैसेज भेजते वक्त ना तो यूट्यूब आपका नाम देगा और ना ही ये कहेगा कि ये आपकी तरफ से है, बल्कि यूट्यूब अपने जीमेल के थ्रू अपने नाम से सामने वाले को ये वार्निंग देगा कि भाई आप जो है वो ये वीडियो को हटा दो, वरना इतने इतने दिन के अंदर जो है हम लोग जो है वो copyright strike या क्लेम भेज सकते हैं। और साथ ही साथ यूट्यूब जो है आपकी वीडियो का लिंक, उनकी वीडियो का लिंक एज अ प्रूफ भेज देंगे कि ये वीडियो जो है इनकी है, आपकी नहीं है, तो काइंडली आप इसको हटा दो। अच्छा, इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि आपने ऐसा हरगिज़ नहीं करना है कि फॉर एग्ज़ाम्पल कोई वीडियो है, जैसे कि आलिया भट्ट की कोई वीडियो है, ठीक है, या उनके रणवीर और आलिया की जो शादी हो रही है उसकी वीडियो है, वो आपने उठा ली, ठीक है, वो आपने उठा के अपने चैनल के ऊपर एडिट करके डाल दी। अब किसी और ने वो वाली तस्वीरें उठाई, एडिट की, थोड़ा बहुत आपसे मिलता जुलता था और उसने भी वो वीडियो डाल दी। यूट्यूब की अब जो एल्गोरिथम है वो कोई इंसान नहीं है, वो मशीन है और उससे गलती हो सकती है। अभी उसको लगा कि सामने वाले ने आपकी जो है वो वीडियो उठा के डाली है। अब देखें वो तस्वीरें किसकी हैं, वो तस्वीरें आलिया और रणवीर की है और उसको copyright claim भेजने का हक किसको है, वो भी उन दोनों को ही है, ठीक है। तो आप उठ के आ जाओ और आप बोलो कि नहीं सामने वाले ने मेरी वीडियो कॉपी की है और मैं इसके ऊपर copyright claim भेजूँगा क्योंकि इसने वो तस्वीरें लगाई हैं जो मैंने तस्वीरें लगाई थी। तो इस तरह से नहीं होता, क्योंकि वो तस्वीरें जो होती हैं पब्लिक होती हैं, उसको हर कोई इस्तेमाल कर सकता है, या आपकी अपनी पर्सनल तस्वीरें नहीं होती है। तो इस तरह से अगर copyright claim भेजोगे तो उल्टा आपके ऊपर ही स्ट्राइक आ जाएगी। इवन के आप कुछ दिनों के लिए बैन हो सकते हो सामने वाले को copyright claim भेजने में। तो आए अभी हम फॉर्म फिल करते हैं जिसमें आप सामने वाले को आ, या तो वार्निंग दे सकते हो copyright claim की ताकि जो है वो डॉलर आपके पास आते रहे, या आप डायरेक्ट उसका चैनल डिलीट करवा सकते हो या उसका वीडियोस जो है वो सिरे से ही सारे की सारी उड़वा सकते हो। यहाँ पर मैं आपको बता रही हूँ कि एक वीडियो को आपने किस तरह से जो है एक वीडियो के ऊपर आपने किस तरह से copyright claim जो है वो भेजना है। सबसे पहले आपने ऊपर आना है और ऊपर आके अगर आपकी वीडियो ऐड नहीं है तो उसमें आपने ऐड वीडियो के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप ऑप्शन पे क्लिक करोगे यहाँ पर आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा है टाइप ऑफ वर्क, कि किस तरह का कंटेंट आपका जो है वो चोरी हुआ है, आपकी वीडियो या आपका सॉन्ग यानी कि ऑडियो जो होती है वो चोरी हुई है, या आपका सॉफ्टवेयर या आपका आर्ट वर्क पेंटिंग वगैरह आपने कोई बनाई थी, या आपकी लाइफ को किसी ने रिकॉर्ड करके आपसे पहले ही उसको अपलोड कर दिया और अब आपको वो आ, मतलब कि तंग कर रहा है, या फिर आपका किसी ने लोगो जो है उसको copyright कर दिया, तो यहाँ पर हमारी वीडियो जो है वो आ, हुई है चोरी, तो हम इसके ऊपर जो है वो वीडियो को ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपसे सब कैटेगरी के बारे में पूछा जा रहा है कि कहाँ से आपकी वीडियो को जो है वो उठाया गया, तो यहाँ पर आपके पास तीन ऑप्शन है कि डायरेक्ट यूट्यूब से आपकी वीडियो डाउनलोड करके दोबारा अपलोड की गई है, और दोबारा दूसरा ऑप्शन आपके पास ये है कि किसी और यूट्यूब के चैनल से वो वीडियो उठाई गई है जिसके आप लीगली रिप्रेजेंट हो, या आप उसके मैनेजर हो या आप उसके एजेंट हो, जस्ट आपका किसी तरह का भी कनेक्शन है उस चैनल से, <clears throat> तो आप सेकंड वाला जो है वो ऑप्शन जो है उसको सेलेक्ट करोगे। थर्ड ऑप्शन आपके पास ये है कि फ्रॉम आउटसाइड ऑफ यूट्यूब, यहाँ पर आपने मे बी Facebook पर, टिकटॉक पर या किसी और प्लेटफॉर्म पर अपनी वीडियो अपलोड की है अभी, और वो किसी ने उठाकर उसको जो है यूट्यूब के ऊपर अपलोड कर दिया, तब भी आप उसको copyright claim भेज सकते हो। इवन कि अगर आपने यूट्यूब के ऊपर वो अपलोड नहीं भी किया तब भी जो चीज़ आपने बनाई है उसके ऊपर सबसे पहला हक आपका ही है। तो यहाँ पर मैंने फ़र्स्ट ऑप्शन जो है वो सिलेक्ट कर लिया क्योंकि यूट्यूब से ही हमारी वीडियो जो है वो उठाई गई है। और यहाँ पर जो है ये ऑप्शन, यहाँ पर आपने डालना है अपनी वीडियो का लिंक, वो वीडियो जो कि आपकी चोरी हुई है। आ, मैंने आपको कहा था कि वो वीडियो जो है आपने लाजमी ओपन रखनी है, अगर आपने ओपन नहीं रखी है तो आप यहाँ पर इजीली जो है उस तक वीडियो तक पहुँच सकते हो।
आपको जस्ट न्यू टैब ओपन करना है और न्यू टैब नहीं ओपन कर सकते, मोबाइल में कर रहे हो तो यूट्यूब ओपन कर लो। यूट्यूब में ओपन करके आप अपनी उस वीडियो के ऊपर चले जाओ, यूआरएल है उसको कॉपी कर लो। मोबाइल में आप कर रहे हो तो शेयर के बटन पे प्रेस करो और उसका लिंक जो है उसको कॉपी कर लो और यहाँ पर माई वीडियो यूआरएल के अंदर जाके इसको पेस्ट कर दो। और जैसे आप पेस्ट करोगे <clears throat> तो आपके पास कुछ इस तरह से इस वीडियो के थंबनेल भी शो हो रहे होंगे। अच्छा, अब नेक्स्ट आपने क्या करना है, आपने ये बताना कि क्या आपकी तमाम की तमाम वीडियो जो है उसको copyright किया गया है या फिर आपकी वीडियो का थोड़ा सा हिस्सा copyright किया गया है। यहाँ पर पूरी वीडियो कॉपी हुई है तो यहाँ पर हम एंटायर वीडियो को ही सिलेक्ट करेंगे। अच्छा, अब यहाँ पर जो है वो कह रहे हैं कि यूट्यूब की वो वाली वीडियो जो आप चाहते हो कि रिमूव हो जाए उसका लिंक जो है आप यहाँ पर सेंड कर दो। अच्छा, अब वो वीडियो कैसे मिलेगी? अगर तो एक ही बंदे ने आपकी वीडियो कॉपी किया है फिर तो काफ़ी ज़्यादा ईजी है, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा लोगों ने आपकी वीडियो जो है वो कॉपी कर लिया है तो आपको वो वीडियो जो है वो ढूंढ के रखनी होगी, या जैसे कि शुरू में मैंने आपको बताया था चैनल नेम जो है वो साइड पे होता है, तो जाकर चैनल में से आपको वीडियो सर्च करनी पड़ेगी और आपको इजीली मिल जाएगी। तो सर्च करके उस वीडियो का लिंक अपने पास रखना और यहाँ पर आकर उसको पेस्ट कर दीजिएगा। और यहाँ पर जो है वो फिर आपसे अगेन पूछेंगे कि ये कोई एंटायर वीडियो उन्होंने जो है आपकी कॉपी किया है या थोड़ा सा आपका जो टाइमलाइन है वो कॉपी किया है या आपका थंबनेल जो है वो उन्होंने कॉपी किया है, तो आप थंबनेल के ऊपर भी copyright strike को भेज सकते हो। तो यहाँ पर हमारी एंटायर वीडियो कॉपी हुई है तो यहाँ पर हम एंटायर वीडियो को सिलेक्ट कर लेंगे। अच्छा, इसके बाद आपने जो ऐड टू लिस्ट वाला ऑप्शन है ना उसको सिलेक्ट कर लेना है। अगर आपकी यहाँ पर ऑलरेडी वीडियो शो हो रही होगी फिर तो आपको लिस्ट में ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर नहीं हो रही है तो फिर आप उसको लाजमी अगेन जो है वो लिस्ट के अंदर ऐड कर सकते हो। और यहाँ पर आप और भी मज़ीद वीडियोस डाल सकते हो जो कि लोगों ने आपकी कॉपी की हुई है। लेकिन अगर आपको ढेर सारी वीडियो एक ही बार आ, में copyright claim भेजना है तो फिर उसके लिए थोड़ा सा वेट कर लो, वो मैं आपको वीडियो में आगे जाके बताती हूँ कि आपने किस तरह से करना है। अच्छा, अब यहाँ पर आपने नीचे जब आना है तो यहाँ पर आपने एक और छोटा सा फॉर्म फिल करना है। अच्छा, अब यहाँ पर जो सबसे पहला ऑप्शन है यहाँ पर लिखा हुआ है अफेक्टेड पार्टी। यहाँ पर आपकी अगर अपनी वीडियो तो माई सेल्फ को करो, और अगर आपकी कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन या क्लाइंट की वीडियो है तो आप उसके ऊपर क्लिक कर दो। यहाँ पर अब मेरी ही अपनी ही वीडियो तो माई सेल्फ के ऊपर क्लिक करूँगी। अच्छा, जो दूसरा ऑप्शन है वहाँ पर आप पूछ रहे हैं कि आपका copyright कंटेंट से क्या रिलेशन है, तो आप अगर उसके क्रिएटर हो तो आप यहाँ पर ये लिख दोगे कि आप जो है आपने वो वीडियो क्रिएट की है, तो यहाँ पर आप जस्ट सिंपली क्रिएटर लिख दो। फिर नीचे वाले ऑप्शन के ऊपर आपने आ जाना है, यहाँ पर लिखा हुआ है नेम ऑफ copyright ओनर। यहाँ पर ये इन्होंने बोला हुआ है या तो आप अपना आईडी कार्ड का जो आपके एडसेंस के अंदर है उसका नाम लिख दो, नहीं तो आप अपना सिंपली चैनल नेम जो है उसको कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर दो। तो मैंने यहाँ पर जो चैनल नेम है ना उसको मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दिया। अब नेक्स्ट जो ऑप्शन है उसमें आपको वो पूछ रहे हैं कि आप किस कंट्री से ताल्लुक़ रखते हो, तो आप यहाँ पर जैसे इस ऑप्शन को सिलेक्ट करोगे यहाँ पर आपकी जो भी कंट्री होगी आपने उसके ऊपर जाके क्लिक कर देना है। अब नेक्स्ट जो है वो आपसे फ़ोन नंबर पूछेंगे और आपने अपना जो फ़ोन नंबर है वो यहाँ पर आपने प्रोवाइड कर देना है, जो कि आपका फ़ोन नंबर अगर एडसेंस के अंदर है सेम करोगे तो ज़्यादा बेहतर है, नहीं तो यहाँ पर आप कोई भी फ़ोन नंबर अपना जो है इंटरनेशनल कोड के साथ उसको फिल कर सकते हो। और फिर यहाँ पर आके आपने स्ट्रीट एड्रेस जो है उसको देना है और ये भी ध्यान रहे कि स्ट्रीट एड्रेस जो है वो भी आपने अपना एडसेंस वाला देना है। ऑप्शन के अंदर आपने यहाँ पर अपनी सिटी लिखनी है, इनकी सिटी जो है वो मुल्तान है, तो यहाँ पर मैं मुल्तान लिख रही हूँ। आपने अपनी सिटी जो है जो जहाँ पर आप रहते हो आपने वो सिटी ऐड करनी है, यानी कि इस चैनल के ओनर, एडसेंस के ओनर जहाँ जहाँ पर भी रहते हैं। नेक्स्ट जो आपके पास ऑप्शन है उसके अंदर आपने अपना स्टेट डालना है। अगर आप पंजाब में रहते हो या सिंध या बलोचिस्तान में, तो उस तरह से करके आप अपना स्टेट जो है इसके अंदर ऐड कर दो। अगर आपको आपका स्टेट नहीं पता है फॉर सम रीजंस, तो आप जस्ट इसके अंदर अपनी सिटी का नाम भी लिख सकते हो। और नेक्स्ट आपका जो ज़िप कोड है, यानी कि आपका पोस्टल कोड होता है, वो आपने इधर जो है वो ऐड कर देना है। अब जैसे आप ऐड कर दोगे, आपने नीचे आने वाले जो ऑप्शन है ना, रिमूवल ऑप्शन, यहाँ पर आपके पास आके दो ऑप्शन शो हो रहे हैं। सबसे पहला जो ऑप्शन है वो आपके पास है schedule send a seven day notice. इसमें क्या होगा, इसमें दो चीज़ें होंगी। आप उनको सात दिन का नोटिस भेज दोगे, उससे उनके चैनल को कोई नुकसान नहीं होगा, ठीक है। उसके सात दिन के अंदर अंदर वो अगर तो वीडियो को डिलीट कर देते हैं तो इस चीज़ में उनका कोई भी नुकसान वगैरह कुछ भी नहीं होगा। लेकिन अगर सात दिन के अंदर वो वीडियो डिलीट नहीं करते हैं तो सात दिन के बाद या तो यूट्यूब वो वीडियो डिलीट कर देगा, या फिर अगर उन्होंने आपकी वीडियो का कोई छोटा पार्ट कॉपी किया हुआ है या कुछ इस तरह से कोई रीजंस है जिसकी वजह से यूट्यूब ने उसको डिलीट नहीं किया, तो जो अर्निंग आपकी बनती होगी वो आपको मिलती रहेगी और जो वीडियो है वो उधर पड़ी रहेगी, ठीक है। तो इन दोनों कंडीशंस में से एक कंडीशन हो सकती है। और जो दूसरे वाली जो है copyright strike, अगर कोई बार बार आपको टीज़ कर रहा है, तंग कर रहा है और आपको जानबूझ के आपका कंटेंट जो है वो चोरी कर रहा है, तो फिर आप उसको स्ट्राइक भेज दो। वरना मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि किसी को भी स्ट्राइक मत भेजो, इससे उनका चैनल डीमोनिटाइज हो सकता है, चैनल डिलीट हो सकता है, चैनल बैन हो सकता है, यानी कि ये बहुत तगड़े वाला copyright strike उनको चला जाएगा। और तीन copyright strike अगर एक ही बार में उनको चले जाते हैं तो देन उनका चैनल जो है वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा सिरे से ही। और इस वाले जो ऑप्शन है ना, इसके अंदर यूट्यूब ख़ुद वो वीडियो को डिलीट कर देगा। जैसे ही यूट्यूब वो जो है आपके मैसेज जो है उसको देखेगा, ये नहीं कि अगले ही सेकंड वीडियो डिलीट हो जाएगी, लेकिन within twenty four to forty eight hours वो वीडियो आपकी जो है उस चैनल से ख़ुद ब खुद यूट्यूब डिलीट कर देगा, ठीक है। अब ये जो दो ऑप्शन है इसमें से जो भी एक आप सिलेक्ट करना चाहो वो आप कर सकते हो। मैं जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है उसको सिलेक्ट कर रही हूँ, सेवन डेज़ वाली वार्निंग का।
अच्छा, अब आपने इसके ना नीचे आ जाना है कॉपीज़ के नीचे वाला जो ऑप्शन है ना उसका वो बहुत ज़्यादा कारआमद है और उसके ऊपर आपने टिक लगाना ही लगाना है। तो यहाँ पर जब आप टिक लगा दोगे ना तो इसका मतलब ये है कि आने वाले वक्त में कोई बंदा जो है वो आपकी वीडियो की कॉपी नहीं करेगा, या तो वो वीडियो अपलोड ही नहीं होगी और अगर अपलोड हो जाएगी तो उसकी सारी इनकम जो है वो आपको जाएगी, ना कि उस बंदे को। उसके बाद जो नीचे वाले ऑप्शन है तो यहाँ पर भी आपने तमाम के तमाम ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। अच्छा, इन तीनों बॉक्सेस पे क्लिक करने के बाद आपने नीचे आके अपना जो है एडसेंस वाला नाम लिख देना है और फिर आपने इस फॉर्म को जो है वो सबमिट कर देना है। और फिर आपसे वो पूछेगा confirm that you are not a bot, और आपने यहाँ पर टिक लगा देना है I am not a robot. तो यहाँ पर जैसे आप क्लिक करोगे, अच्छा, अगर अब आपके पास बहुत सारे copyright जो है वो आई हुई हैं कि बहुत सारे लोगों ने आपकी जो वीडियो है उसको कॉपी किया हुआ है, क्योंकि यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि जिनका मैं copyright के क्लेम्स जो है दूसरों को भेज रही हूँ उनकी टोटल 114 लोगों ने उनकी वीडियो को कॉपी किया हुआ था। तो यहाँ पर 114 वीडियोस जो हैं उनको यहाँ पर हम लोगों ने copyright claim भेजना है। तो आप क्या कर सकते हो कि एक टाइम के ऊपर आप ओनली 50 वीडियो सेलेक्ट कर सकते हो। अच्छा, यहाँ पर मैं आपको ट्रिक बता देती हूँ। यहाँ पर नीचे आप आएंगे ना तो यहाँ पर है रोज़ का पेज, इसको आपने 50 के ऊपर कर लेना है और 50 जो है यहाँ पर वीडियो आपने इनको सेलेक्ट कर लेना है, क्योंकि एक टाइम के ऊपर आप 50 वीडियोस ही सिलेक्ट कर सकते हो, उससे ज़्यादा वीडियो आप सिलेक्ट नहीं कर सकते हो। तो जैसे ही आप एक बार जो है 50 वीडियोस को सिलेक्ट कर लोगे तो आपके पास ऊपर ऑप्शन शो होगा रिक्वेस्ट रिमूवल, आपने वहाँ पर जाकर उस ऑप्शन को जो है वो सिलेक्ट कर लेना है और देन नीचे आना है। जब आपने सबसे नीचे आना है, आ, हाँ यहाँ पर, ठीक है, तो आपने सेम फॉर्म जो है वो दोबारा सेलेक्ट कर देना है। यहाँ पर अगर आपको डिटेल में नहीं समझना और जस्ट डायरेक्ट फॉर्म फिल करना है तो आप वीडियो को यहाँ से देखना जो है स्टार्ट कर सकते हो। तो फर्स्ट में आएगा माई सेल्फ, सेकंड में आएगा क्रिएटर, थर्ड में आएगा आपके चैनल का नेम, देन आपके कंट्री का नेम आएगा, देन आपने अपना जो फ़ोन नंबर है वो ऐड कर देना। आप यहाँ पे कोई भी फ़ोन नंबर जो है उसको ऐड कर सकते हो। और फ़ोन नंबर ऐड करने के बाद यहाँ पर आपने अपना एड्रेस जो है उसको मेंशन कर देना है। बहुत बेहतर रहेगा अगर आप एडसेंस वाला एड्रेस ही यहाँ पर कॉपी पेस्ट करते हो तो। और देन आपने अपनी सिटी जो है उसका नाम लिख देना है और फिर जो है नीचे आपने अपने स्टेट का नाम लिख देना है। स्टेट का नाम नहीं आपको पता तो आपने फिर यहाँ पर सिटी का ही नाम अगेन कॉपी पेस्ट कर देना है। आपने अपना पोस्टल कोड लिख देना है। देन आपने दोनों में से कोई एक ऑप्शन जो है उसको सिलेक्ट कर लेना है कि आप उनको सात दिन की वार्निंग भेजना चाहते हो कि वो खुद ही वीडियो डिलीट कर दे आपकी, या फिर आपने उनको यूट्यूब से जो है वीडियो को डिलीट करवाना है ताकि उनका जो चैनल है इससे उनके चैनल को ख़तरा हो सकता है डिलीट होने का भी, या वो आ, उनके चैनल के ऊपर एड्स बंद होने का या डीमोनेटाइज होने का भी उनको इस चीज़ का ख़तरा हो सकता है। तो सेकंड ऑप्शन सोच समझ के ही सिलेक्ट करिएगा। देन आपने ये दोनों ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है और लाजमी सिलेक्ट कर लेना है क्योंकि इसकी वजह से आइंदा आने वाले टाइम के ऊपर कोई भी और आपकी वीडियो को अपलोड नहीं कर पाएगा और जो अर्निंग होगी वो आपके पास आएगी। और फिर आपने जो नीचे तीन ऑप्शन है उनको भी सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आपने अपना एडसेंस वाला जो नाम है उसको यहाँ पर सेम स्पेलिंग के साथ लिख देना है। एक बार जब आप नाम लिख दोगे तो फिर आपने ऊपर जाकर अपना फॉर्म जो है उसको सबमिट करवा देना है और एक साथ पचास लोगों को copyright claim या copyright वार्निंग जो है वो आपकी तरफ से मिल जाएगी। और फिर देन आपको अगर मज़ीद लोग हैं तो फिर आपने फिफ्टी लोगों को सिलेक्ट करके इसी तरह से copyright आप क्लेम भेज सकते हो। और बस आज के लिए इतना ही और इसके साथ मिलते हैं नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।